Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से सातवें चरण से संबंधित है। आज इस वीडियो में दो न्यूज़ पे हम चर्चा करेंगे। दोनों न्यूज़ आपके सातवें चरण से संबंधित होंगे और ये दोनों न्यूज़ आज के हैं, यानी 26 अक्टूबर 2022 के पटना का संस्करण है। पहला जो न्यूज़ है जो अभी आपके सामने दिख रहा है ये प्रभात खबर का है और पेज नंबर टू पे ही ये देखने को मिल जाएगा और पटना का संस्करण में पेज नंबर टू। इसके साथ ही दूसरा जो न्यूज़ है ये डेट भी देख सकते हैं और न्यूज़पेपर का नाम भी देख सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है दैनिक भास्कर। जी हाँ, दैनिक भास्कर का है। फ्रंट पेज पे देखने को मिलेगा। डेट है छब्बीस दस दो हज़ार बाईस, यानी आज का है। पटना का संस्करण है और फ्रंट पेज। इसी को पहले पढ़ लेते हैं। इसका हेडिंग देखिएगा तो लिखा गया है दिसंबर में आएगी हाई स्कूलों की भर्ती। एक चीज़ आपको क्लियर कर दे कि अगर किसी चीज किसी चीज़ में देरी करना सीखना हो तो वो शिक्षा विभाग से आप सीख सकते हैं। क्यों कह रहे हैं, न्यूज़ पढ़िए, आपको पता चल जाएगा क्या कुछ है। आप भी कुछ कहना चाहें तो दिल खोल के कहिए। कुछ अभ्यर्थी तो यहाँ तक कह रहे हैं, इनको कहना मतलब कहना छोड़ दीजिए। शिक्षा मंत्री का बयान है को प्रभात खबर वाले में दिया है अच्छे तरीके से कि क्या कुछ उन्होंने कहा है, तो उसको हम पढ़ेंगे तो उस समय शिक्षा मंत्री का बयान ले। एक और बयान आया था, आपने देखा होगा उप मुख्यमंत्री जी का, उन्होंने एकदम छोटा सा शब्द यूज किया था। ऐसा लग रहा था कि शिक्षा विभाग का नाम ले लेंगे। अरे शिक्षा विभाग में आपको बहाली करना ही है और लंबा चौड़ा बहाली करना है। अगर उसमें आप समय बहाली करते हैं तो आपका नाम हो जाएगा कि आपने चुनावी मुद्दा नहीं बनाया, कुछ और मुद्दा नहीं बनाया, ये नहीं किया, वो नहीं किया, सारा चीज़ होगा। और जो वोट वाला छोड़िए इस पर क्या कहें, लेकिन एक हो जाता तो बहुत अच्छा होता है। और जो अभ्यर्थी बन भी जाते शिक्षक उनके, वो निश्चित रूप से आपके पक्ष में रहते हैं, हमेशा रहते हैं। फिलहाल देखते हैं, सब हेडिंग है इसका, दिसंबर में आएगी स्कूलों की भर्ती, इंतजार कीजिए शायद आ जाए। क्यों, आगे पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा। शिक्षक भर्ती नियमावली को नवंबर में ही मिलेगी मंजूरी। ऐसा लगता था कि आपको अक्टूबर लास्ट तक देखने को मिल जाएगा, लेकिन अब अक्टूबर आपका समाप्त होने जा रहा है, तो जाहिर सी बात है अब मंजूरी नवंबर में मिलेगी, क्योंकि अक्टूबर अब समाप्त हो गया है, मतलब समाप्त हो जाएगा, इसलिए नवंबर में। ऐसे ही हमने कहा ना कि शिक्षा विभाग से टालना कैसे है ये सीखना चाहिए। कैसे उन्होंने टाला नवंबर कैसे, मतलब अक्टूबर कैसे समाप्त कर दिया, अब नवंबर में प्रवेश करा है, नवंबर में नियमावली आएगी। पता नहीं कौन सा नियमावली बन रहा, ऐसा लग रहा है यूनिक है, पूरा वर्ल्ड का नया नियमावली तैयार होने जा रहा है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ आप भी समझ रहे होंगे, कोई इंतजार कर रहा है और आप दिन प्रतिदिन उसको टाल रहे हैं। <clears throat> चलिए आगे देखते हैं क्या कुछ लिखा गया है। सातवें चरण में दो लाख से अधिक शिक्षकों की बहाली के लिए नियमावली को नवंबर में कैबिनेट की मंजूरी मिल जाएगी। नवंबर में कैबिनेट की मंजूरी मिल जाएगी, अच्छी बात है, मिल जाएगी तो। थोड़ा ये ऑफिशियल तरीके से लिखे होते, ऑफिशियल तरीके से कहा जाता है और अच्छा लगता, नहीं तो फिर से ये डेट नया आपको देखने को मिलेगा। नवंबर में नहीं हो पाया, दिसंबर में नियमावली आपको मिल जाएगी।
ऐसा नहीं होना चाहिए। शिक्षा विभाग थोड़ा सा अपना सुधार कर लीजिए। इतना लेट लतीफ़ा तो कोई नहीं होता है जितना लेट लतीफ़ा शिक्षा विभाग हो गया। एक नियमावली बनाने में इन्हें जुलाई में मिलने वाला था, जुलाई के बाद मतलब मंथ बाई मंथ बढ़ते जा रहा है, इनका समाप्त होने का नाम नहीं ले रहा। फिलहाल अभी उम्मीद लेके चलिए नवंबर में मिल जाएगा। थोड़ा सा भी अगर बचा होगा कुछ भी तो निश्चित रूप से आपको नवंबर के फर्स्ट वीक में आपको दे देंगे नियमावली। नियमावली को नवंबर में कैबिनेट की मंजूरी मिल जाएगी। शिक्षा विभाग द्वारा तैयार शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2022 के प्रस्ताव पर शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर की सहमति इस माह के अंत या नवंबर के प्रथम सप्ताह में मिल जाएगी। शिक्षा मंत्री ही रोके हुए। अब इससे पहले जो खबर आ रहा था, एक पहले हमने वीडियो भी डाला था, उससे हम हट नहीं रहे क्योंकि उनसे दोबारा भी हमने बात किया था कि आपने बोला तो नहीं उल्टा सीधा, उन्होंने बोला यही बोला गया है। फिलहाल इसमें कुछ और लिखा गया वो पढ़िए। चंद्रशेखर की सहमति इस माह के अंत या नवंबर के प्रथम सप्ताह में मिल जाएगा। अभी सहमति नहीं मिली, मिलेगा उसके बाद नियमावली आएगा। ये सहमति क्यों नहीं दे रहे वही जानते हैं, क्या कुछ करेंगे वही जानते हैं। नियमावली बन रहा है, दे देना चाहिए। फिलहाल अभी लेट लतीफ़ा है, देखिए कब तक मिलता है, प्रथम सप्ताह में मिल जाएगी। ये लिखा है इन्होंने, प्रारंभिक स्कूलों के पहले हाई स्कूलों में शिक्षकों की बहाली आएगी। प्रारंभिक स्कूलों में पहले बहाली क्यों नहीं आएगी? चलिए ये नियम संगत है, अच्छा है, लेकिन इसलिए नहीं आएगी क्योंकि हाई स्कूल का बहाली नहीं हुआ है छठे चरण का। छठे चरण का बहाली जब कंप्लीट होगा तब हाई स्कूल में आएगा, हाई स्कूल में आएगा उसके बाद प्राइमरी का करना है, जबकि प्राइमरी का कंप्लीट हो गया है। इसलिए ये खेल चल रहा है कि अभी कोई बहाली नहीं करना है, हमें देर से करना है। अभी कर दो ना, किसी का करो करो, जो व्यक्ति रोड पे है वो तो जाए स्कूल में, ताकि जो छात्र है वहां जाते हैं, चाहे कोई बच, बच्चा जाता है और वहां टीचर नहीं है तो उन्हें टीचर तो मिले। जिसको भी करना है तेजी से करो, जल्दी करो। जुलाई मार्च से आपका बहाली आ रहा है, मार्च में आएगा आएगा, अप्रैल में आएगा आएगा, जुलाई में आएगा आएगा, अक्टूबर में आएगा आएगा, नवंबर में अब लग रहा आएगा। नवंबर में तो लिखा ही नहीं आएगा, नवंबर में तो इन्होंने लिखा नियमावली आएगा, उसके बाद ना दिसंबर की बात है। एक आता था ना पहले ऐड, वक्त बदल गए जज्बात बदल गए, वही हो रहा है। चलिए अब एसटीटी के बारे में जान लेते हैं। बिहार स्टेट 2022 जो होने जा रहा है कॉमर्स सब्जेक्ट का, ये भी बहुत लंबा खींचा जा रहा है। अरे कह दीजिए दिसंबर में हम लेके आएंगे, इधर थोड़ा परेशान है को नहीं, अब बस दो दिनों में आ रहा, तीन दिनों में आ रहा। अब अक्टूबर में तो बोल दिए थे आ रहा आ रहा आ रहा, नाम लिख के भी लिखा गया था लेकिन नहीं आया। अब देखिए नवंबर में कहेंगे, वही हमको लग रहा है क्योंकि नया मंथ आ रहा है तो नया मंथ में कुछ तो न्यूज़ चलना चाहिए। फिलहाल इन्होंने क्या कहा है वो देखिए।
नवंबर के प्रथम सप्ताह तक <clears throat> कॉमर्स विषय के लिए एसटीटी के लिए बीएसईबी से आवेदन लेने की शुरू होगी। कॉमर्स विषय के लिए एसटीटी जो होने जा रहा है, ये आवेदन शुरू होगा नवंबर के प्रथम सप्ताह में। इंतजार कीजिए, शायद नोटिफिकेशन पहले आएगा, उसके बाद ही इनका ये आवेदन शुरू होगा। इन्होंने लिखा नहीं है कि नोटिफिकेशन प्रथम सप्ताह में आके उसके बाद आवेदन, पहले नोटिफिकेशन तो निकाल लीजिए। हमेशा आवेदनें शुरू होता है। पहले भी न्यूज़पेपर में हमने पढ़ा था कि जो ये छठ पूजा है, इस मतलब लास्ट में, अक्टूबर लास्ट में आपका आवेदन शुरू है। पहले नोटिफिकेशन निकाल दीजिए, आवेदन पता चल जाएगा बच्चों को कब से होगा। फिलहाल इन्होंने लिखा है प्रथम सप्ताह में आवेदन लेने की शुरुआत हो जाएगा। दिसंबर तक कॉमर्स की एसटीटी रिजल्ट जारी होने की बात कही जा रही है। वाह क्या बात है, नवंबर में इन्होंने आवेदन लिया, दिसंबर में रिजल्ट जारी। <laughs> एग्जाम कब लेंगे, एडमिट कब कब देंगे, आवेदन का डेट कब होगा, ये लिखा जो भी गया है ना, थोड़ा सोच समझ के लिखा जाना चाहिए। हम उन पे कमेंट नहीं करेंगे, उन्होंने उन्हें जो मिला होगा थोड़ा बहुत हवा पानी वो उन्होंने कह दिया होगा। अब हमको आज तक ऐसा परीक्षा देखने को नहीं मिला है। क्या आप आवेदन दो दिन में कराएंगे? कम से कम दस दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन तो देंगे ही। <clears throat> उसके लिए उसके बाद क्या करेंगे, सुधार का डेट देंगे। मान लीजिए पच्चीस दिन ही दिए, फिर सुधार का अगर आप डेट देंगे तो उसमें भी कितना दिन देंगे? देंगे ना पाँच से दस दिन, दो दिन देंगे, चलिए दो दिन देंगे या पाँच दिन, एक महीना लगा ना, पूरे एक महीने में सुधार कराया, ये कराया। उसके बाद एडमिट कार्ड के लिए डेट देंगे, उसके लिए भी पंद्रह दिन देंगे ना एडमिट कार्ड के लिए, चाहे दस दिन देंगे। ये बहुत लेके जाएंगे ना, बहुत लेके जाएंगे तो दिसंबर तक या मिड दिसंबर तक या लास्ट दिसंबर तक क्या कराएंगे, एग्जाम कराएंगे। निश्चित रूप से लिख लीजिए, लिख के दे रहा हूँ, अगर ये सारा चीज़ ये करते हैं तो। उसके बाद आंसर की जारी होगा, उसमें भी पंद्रह दिन लेंगे ये कम से कम। दिसंबर समाप्त, कोई रिजल्ट की बात नहीं। उसके बाद ऑब्जेक्शन लेंगे, अरे आ जाओ बच्चों, तुम तो ये कर दोगे, पूरा बवाल कर दोगे अब, इसलिए ऑब्जेक्शन अब हम लेंगे। जब ऑब्जेक्शन ले लेंगे तो पता चलेगा कि हाँ आंसर की में कुछ चेंजिंग करना है। जब आंसर की में जब चेंजिंग करेंगे तब फिर फाइनल आंसर की निकालेंगे, नहीं तो रिजल्ट देंगे। कितना लंबा लगा, जनवरी लगा ना, निश्चित रूप से लग जाएगा जनवरी फरवरी। इतना तेज तो ये CTET वाले नहीं करा पा रहे हैं, बीएसईबी वाले करा देंगे, क्या बात है। अब ये तो वक्त ही बताएगा, सीबीएसई वाले नहीं करा पा रहे हैं क्योंकि उनका आवेदन शुरू हो चुका है इकतीस तारीख से और लेके जाएंगे दिसंबर तक एग्ज़ाम, उसके बाद वो रिजल्ट वगैरह की बात करेंगे, जनवरी या फरवरी तक बात करेंगे। इससे पहले तो असंभव सा लगता है। फिलहाल इन्होंने लिखा है, हम भी मानते हैं क्योंकि वही लिख दिया गया, वही सुनना भी है, जानना भी है। फिलहाल आगे पढ़ते हैं क्या लिखा है। उच्च माध्यमिक उच्च माध्यमिक स्कूलों के लिए 89,734 और माध्यमिक स्कूलों के लिए 44,193 पदों पर होगी बहाली। बहाली तो बहुत ज़्यादा होने जा रहा है, लेकिन कब होगा पता नहीं। और 89 कहाँ से लेके आएँगे भाई? अभी बहाली कर दो ना, जो बचेगा फिर से स्टेट ले लो। आपको उच्च माध्यमिक में कहाँ से लेके आएँगे नब्बे हज़ार के करीब में? लेके आएँगे कहीं से? नहीं ला पाएँगे। इतने पद खाली हैं और ये बहाली नहीं कर रहे हैं, शर्म आनी चाहिए। आगे लिखा गया यानी कक्षा नौ से बारह तक के लिए कुल एक लाख इक्कीस हजार नौ सौ सत्ताईस पद पदों पर बहाली होगी, लेकिन इतने कहाँ से मिलेंगे इन्हें अभ्यर्थी पता नहीं। प्रारंभिक स्कूलों में कक्षा एक से आठ तक अस्सी हजार दो सौ संतावन पदों पर बहाली होनी है। माना जा रहा है कि एसटीटी रिजल्ट आने के बाद दिसंबर अंत या फिर नए साल के प्रारंभ में स्कूलों में शिक्षकों की बहाली के लिए वैकेंसी आएगी। अब देखिए एसटीटी रिजल्ट, एसटीटी रिजल्ट हमने एक एक चीज़ काउंट करके आपको बता दिया। असंभव सा है ये दिसंबर तक रिजल्ट, असंभव, लिखित रूप से मैं कर, असंभव है, संभव नहीं है। इनको थोड़ा पूछ के लिखना चाहिए। तो सर आवेदन कितने दिन मिलेंगे, फिर ऑब्जेक्शन भी लेंगे क्या सर? मान लीजिए कुछ त्रुटि वगैरह सुधार के लिए टाइम देंगे, फिर एडमिट कार्ड के लिए टाइम देंगे, फिर एग्ज़ाम के लिए सर कुछ डेट वगैरह निर्धारित होगा, उसके बाद सर रिजल्ट भी बनाएँगे क्या? रिजल्ट सर बनाने के बाद मैं रिजल्ट कर रहे हैं, आंसर की भी बनाएँगे क्या? कहाँ आंसर की बनाएँगे? वो आंसर की पे ऑब्जेक्शन भी लेंगे क्या? हाँ ऑब्वियसली लेंगे, तो उसके बाद रिजल्ट दीजिएगा ना सर। ये लगता है कि डेढ़ महीने के अंदर इतने सारे कार्य हो जाएंगे, तब खुलेगा, नहीं होंगे। क्या बात है। तो समझिए कि इस साल नहीं आने जा रहा बहाली, नए साल में आएगा, चिंता मत कीजिए, उतना दिन तक हम लोग भी कुछ कुछ चर्चा करते रहेंगे। <clears throat> फिलहाल एक चीज़ है कि आप लोग मेरिट अपना देखते रहे। अब प्राइमरी वाले अपना मेरिट नहीं देखे क्योंकि एग्जाम होने जा रहा है। प्राइमरी वाले के मेरिट ना इस बार का जो CTET स्टार्ट होने जा रहा है, जरूर भाग ले लीजिएगा। अगर आप पहले से CTET पास है चाहे नहीं पास है, इस बार <laughs> इस बार के CTET में ज़रूर भाग ले लीजिएगा, बहुत ज़रूरी है। वो आगे आपको पता चल जाएगा जब बहाली प्रक्रिया बहाली प्रक्रिया में शामिल होंगे तो तैयारी कर लीजिएगा। हम लोग चला रहे हैं, ज़रूरी है, नया चैनल है और लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। वहाँ पे at the rate Hindi club CTET जो चैनल है उस पर चले जाइएगा, वहाँ पे तैयारी स्टार्ट करा दी है। और जो भी देख रहे हैं वीडियो सातवें चरण के भी जो भी अभ्यर्थी है वो भी थोड़ा सा वो अपना लड़ाई लड़ते रहे, लेकिन फिलहाल अंदर ही अंदर तैयारी भी करते रहने का। ऐसा ना हो कि इस बार के जो बच्चे हैं ज़्यादा मार्क्स लेके आए, पता चले आप धराशायी हो गए। ज़िंदगी तीन साल से आप लड़ रहे हैं, अब वो बच्चे आके जॉब पा लेंगे, उसके बाद क्या कीजिएगा, आँख मलिएगा तब कि बेरोजगारी रह गए। इसलिए हम पहले बता रहे हैं और दिल से बता रहे हैं, तो थोड़ा सोचिएगा इसके बारे में। हम आपके विपक्ष में नहीं बोल रहे हैं, क्या कीजिएगा, सरकार सुन नहीं रहा इतना दिनों से तो सबको ही कह रहा है, जू नहीं रेंग रहा है, अब तो डायरेक्ट लिख रहा है कि नहीं करेंगे नए साल में, ये हाई स्कूल का लेके आएंगे, उसके बाद प्राइमरी का। अब एक ही है कि जो नहीं चाहते वही होगा।
नए साल के प्रारंभ में हाई स्कूलों में शिक्षकों की बहाली के लिए वैकेंसी आएगी। शिक्षा विभाग का लक्ष्य है कि तेईस चौबीस सत्र के प्रारंभ में, तेईस चौबीस चौबीस पच्चीस, अब जो भी बोले, सत्र के प्रारंभ में हाई स्कूलों के शिक्षकों के रिक्त पदों पर बहाली कर ली जाए। प्रत्येक पंचायत में उच्च माध्यमिक विद्यालय की स्थापना होने के बाद अब राज्य में 9,360 माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूल हो गए हैं, लेकिन इन सारे स्कूलों में एक भी शिक्षक नहीं है। और ये शिक्षक नहीं है तो ऐसे ही स्कूल में बच्चे आते हैं, अटेंडेंस बनाते हैं, घर जाते हैं। देखो जो पहले के जो शिक्षक हैं ना प्राइमरी वाले, उनको दे दिए कि जाओ पढ़ाओ, पढ़ा नहीं पाते, रोते गाते हैं, ऐसे वैसे होते रहता है। और जो एलिजिबल है उनसे कह दिए कि आप रोड पे घूमो, जो अर्हता रखते हैं रोड पे घूमो, बेरोजगार घूमो, कुछ दिन हल्ला वल्ला करो, थोड़ा नाम उम होगा मेरा कि बेरोजगार है वो, बिहार में बहुत बेरोजगारी है। उसके बाद देखेंगे कभी बहाली कर देंगे, चुनाव ना आएगा तो यही चल रहा है। तो पहला न्यूज़पेपर खत्म। चलिए आगे दूसरे न्यूज़पेपर पे, इसमें लिखा गया छह माह में दो लाख पदों पर शिक्षा विभाग में होगी बहाली। छह माह में दो लाख पदों पर, दो लाख पदों पर बहाली करने की बात कर रहे हैं। ये कह रहे हैं शिक्षा मंत्री जी, जो हमारे माननीय शिक्षा मंत्री है प्रोफेसर चंद्रशेखर जी, उनका कहना है, क्या कहना है चलिए देखते हैं। प्रदेश के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने दावा किया कि महागठबंधन सरकार बिहार में जितने भी रोजगार देगी उसमें पच्चीस फीसदी यानी वन बट्टे फोर भाग नौकरियाँ अकेले शिक्षा विभाग देगा। लेकिन कब देगा देखिए, छह महीने के अंदर दे देगा, और छह महीना कब समाप्त होगा ये किसी को नहीं पता। आगे पढ़ते हैं, शिक्षकों के करीब दो लाख से अधिक पदों पर बहाली होगी। उन्होंने दावा किया कि शिक्षा विभाग में कुछ कमियाँ हैं, इन्हें सुधारा जा रहा है। अगले पाँच से छह माह में प्रदेश में नई शिक्षा व्यवस्था प्रभावी हो जाएगी। महागठबंधन सरकार इस दिशा में कुछ बड़े कदम उठाने जा रही है। शिक्षा मंत्री ने ये बातें सोमवार को मीडिया से चर्चा के दौरान कही है। शिक्षा मंत्री के मुताबिक मुख्यमंत्री ने शिक्षा व्यवस्था में पहले भी सकारात्मक बदलाव किए हैं, जिसे पूरे देश में सराहा जा रहा। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक सातवें चरण के लिए शिक्षा विभाग के विभिन्न विंग मसलन माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में नब्बे हजार से अधिक, प्राथमिक और मध्य विद्यालय में करीब एक लाख से अधिक, इसमें एक लाख में उल्टा सीधा पता नहीं क्या क्या दिखाया जा रहा है, अभी कहीं एक लाख कभी कुछ, चलिए देखते हैं। प्रस्तावित है। इसके अलावा विश्वविद्यालय और शैक्षणिक में गैर शैक्षणिक पदों पर दस हजार सारी ये सब पाँच हजार से अधिक इतने प्रस्तावित है, ये सारी चीज़ प्रस्तावित है। डेट वगैरह भी नीचे देख लीजिए। प्राचार्यों की नियुक्ति भी की जानी है, बहुत सारे रिक्ति है, बहुत सारे नियुक्ति करना है, लेकिन कब करना है देखिए <clears throat> अभी इंतजार किया जा रहा है। जानकारों के मुताबिक नई नियमावली पर हरी झंडी मिलनी बाकी रह गई। दरअसल नई नियमावली के जरिए पुराने सिस्टम को आमूल बदलाव करने जा रहा है। आवेदन से लेकर नियुक्ति तक की प्रक्रिया बदली जा रही है। नियुक्ति प्रक्रिया को डिजिटल मोड में लाने का प्रावधान किया जा रहा है। और शिक्षकों के लंबित वेतन, मेरे ख्याल से वेतन कुछ लोगों को मिल भी गया, पता नहीं कहाँ कहाँ का बचा हुआ है, लेकिन कुछ लोगों को मिला है। ये सारे चीज़ अभी रिक्त पद है, इन पदों पे होगी नियुक्ति। नब माध्यमिक और उच्च माध्यमिक नब्बे हज़ार से अधिक, प्राथमिक और मध्य विद्यालयों में शिक्षकों करीब एक लाख से अधिक। अब ये कैसे लिख दिए, कहीं कुछ और दिखता है, कहीं किस पेपर में कुछ और दिखता है, और ये लोग लाइव आके बोलेंगे नहीं, पता नहीं कौन सा क्या कुछ कर रहे हैं कि चुप बैठे हुए हैं शिक्षा विभाग। पहले लिखते थे, अच्छा लगता था, अब एकदम चुप शांत बैठे हुए हैं कि लगता है कि एकदम हम ही तो पावर में पावर ज़्यादा दिन तक नहीं रहता है, वक्त समय सब बदल जाते हैं। अब बहुत सारी चीज़ें बदल जाती है, आप दुनिया में रहने नहीं आए हैं। अरे कुछ करके कुछ लड़ के जाइएगा तो कुछ मिलेगा भी, कुछ लोग याद करेंगे, नहीं तो बदनाम तो हैं ही आप, वैसे ही बदनाम याद रखेंगे। और ये जितने पैसे रुपये घर वगैरह है, सारा चीज़ वही का वही रह जाएगा, कुछ भी लेके नहीं जाएंगे। थोड़ा सोचिए उन बच्चों के बारे में जिनका घर का गुजारा नहीं हो रहा है, जो रो रहा है पर डे, जैसे तैसे उनका गुजारा चल रहा है, जिन्हें ताना कसा जाता है। मैं बता रहा हूँ कि कुछ पड़ोसी जो होते हैं ना, ताना अच्छा खासा कसते हैं। अरे पास हो गया, फेल हुआ तो इसलिए बहाली में बहुत लोग बहाल हो गए। उस बच्चे के अंदर क्या चुभता होगा जो एसटीटी पास है और कहता था कि मैं मेरिट में हूँ, इसमें हूँ, उसमें हूँ, पूरा फुदक रहा था और अभी तक बहाली नहीं हुआ। बगल वाले कहते हैं अरे किसी लायक नहीं है, और चुपचाप सर गड़ाए हुए नीचे से, मतलब जहाँ बोलता था ना ऊंचा करके हम पास हो गए, मिठाई उठाई खिलाए, तो वहाँ सर नीचे करके ऐसे जा रहा हो। कैसा लगता हो, कभी सोचा है आपने? समय बहुत खतरनाक होता है और हर इंसान को समय का मिसयूज नहीं करना चाहिए। मिसयूज करेंगे कितने दिनों तक करेंगे, एक वक्त आएगा कि आप सही करने के फिराक में भी रहेंगे तो उस समय वो चांस आपको नहीं मिलेगा। तो जो भी है ऊपर के पदाधिकारी जो भी है उनको समझना चाहिए, जो अभ्यर्थी उनके दर्दों को समझना चाहिए, किस दर्द में वो जी रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, किस तरीके से कर्जे से मुक्त होंगे। एक बार आप बहाली कर दीजिएगा। ऐसा नहीं है कि हम आपसे ज़बरदस्ती कर रहे हैं कि आ, पद नहीं है, इतना पद आप लेके आइए उसके बाद बहाली कीजिए। नहीं, पद आपके सामने है, सारे रिक्त पद है। इससे फ़ायदा बिहार को ही होगा। अगर शिक्षक बनता है कोई, एक तो रोज़गार उसको मिल जाएगा, दूसरा जो छात्र हैं जिन्हें शिक्षक नहीं मिलते हैं उन्हें शिक्षक मिल जाएंगे। जो स्कूल जाते हैं अटेंडेंस बना के घर चले जाते हैं वो घर नहीं जाएंगे। अब वही जो बच्चे हैं ना कल का भविष्य बनाएंगे, वो बच्चे बड़े होंगे तो वही बिहार चलाएंगे। आप तो ज़िंदगी भर के लिए नहीं है, कोई भी ज़िंदगी, मैं आप कोई ज़िंदगी भर के लिए नहीं है। एक दिन मैं भी समाप्त हो जाऊंगा, आप भी समाप्त हो, सारे लोग समाप्त हो जाएंगे। तो थोड़ा सा देखना चाहिए विभाग को, जो है जिनकी उम्र सीमा समाप्त हो रही है, जो उदास है, उनके मन में थोड़ा सा मतलब खुशियाँ पैदा हो जाए। मैं कितना क्या कुछ कह सकता हूँ, कितने दिनों से मैं कह रहा हूँ कि समझिए और जो समय है उस समय को समझिए। ऐसा ना हो कि एक समय ऐसा भी आ सकता है कि चुनाव में अब ये लोग खड़े हो जाए, वही करेंगे, लड़ेंगे और लास्ट में अगर जीत गए, बहुत सारे आंदोलन आपने देखा होगा, बहुत सारे लोग उसमें से आए हैं, उसी में से कुछ लोग हैं भी, तो इसी तरह का आंदोलन होता है। धीरे धीरे क्या होगा, वही चीज़ होता है और लास्ट में सभी लोग करेंगे सपोर्ट, और एक दिन वही होगा कि यही लोग सारा चीज़ कराने लगेंगे। तो समझना चाहिए सारी चीज़ों को। अगर दर्द है, दर्द कितना कोई सह सकता है, लास्ट तक नहीं।
अंग्रेज़ भी थे, वो भी अंत में क्या हुआ, उनका भी ख़त्म हो गए, वो भी चले गए। चलिए ज़्यादा ज़्यादा कुछ नहीं करना। अभी पूरा निचोड़ की बात किया जाए तो अभ्यर्थियों को अभी और लंबा इंतज़ार करना पड़ेगा। ये इंतज़ार नियमावली के लिए नवंबर तक हो सकता है और बहाली के लिए नए साल में ही होगा, इस साल में संभव नहीं दिखता है। अगर इस न्यूज़ का माने, स्टेट के रिजल्ट का माने तो ऐसा कोई संभावना नहीं है कि इस साल होगा, नए साल में मिलेंगे, नए साल में हो सकता है बहाली वगैरह हो, उस पर चर्चा करेंगे। फिलहाल कुछ चीज़ें आती जाएँगी तो हम आपको ज़रूर बताते जाएँगे। अगर आप वन टू एट के प्राइमरी के अभ्यर्थी हैं और उस समय तक आपका नहीं आता है, कोई स्टार्टिंग में ही आप बारह सौ रुपया खर्च कर दीजिएगा, एक और CTET जो आने वाला है उसमें ज़रूर भाग ले लीजिएगा। हो सकता है उसमें इसमें कम मार्क्स उसमें ज़्यादा मार्क्स आ जाए तो फाइट करने योग्य हो जाएंगे, नहीं तो वो भी अगर एलिजिबल हो जाएंगे इस सातवें चरण में तो फिर आप कहीं के नहीं रहेंगे। ये थोड़ा सा देना था, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि उससे पहले अगर आपका बहाली स्टार्ट हो जाता तो, लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकता। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।